आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न नाइट्रिक अम्ल की ऑक्सीकारक क्रियाओं का वर्णन कीजिए। ठीक है तो ऑक्सीकारक क्या होता है? सबसे पहले तो हमें ऑक्सीकारक समझने की ज़रूरत है। तो ऑक्सीकारक पदार्थ उन पदार्थों को कहते हैं जिनका क्या हो रहा हो, जिनका अपचयन हो रहा हो। क्या हो रहा हो? अपचयन हो रहा हो। अपचयन यानी कि क्या होता है अपचयन में? इलेक्ट्रॉन का लाभ होता है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, उसे अपचयन कहते हैं और वो एक अच्छा ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है। समझ गए? तो इतना कॉन्सेप्ट हमें क्लियर होना चाहिए। और अपचयन पता कैसे चलता है? देखिए, जब आप किसी अभिक्रिया में बाएँ से दाएँ जाते हो तो ऑक्सीकरण संख्या घटती है तो हम कह देते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा, यहाँ पर अपचयन हो रहा है। ठीक है, तो नाइट्रिक अम्ल हमारा क्या होता है? नाइट्रिक अम्ल वो उसका सूत्र क्या होता है? एच एन ओ थ्री होता है, एच एन ओ थ्री। अब एच एन ओ थ्री में अगर नाइट्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या की बात हम करते हैं तो देखिए नाइट्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालेंगे? हाँ, एच एन ओ थ्री में हमें पता है नाइट्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या देखिए निकालने के लिए हमें हाइड्रोजन और ऑक्सी, ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या की जरूरत होगी। तो हमें पता होता है हाइड्रोजन का एक होता है, नाइट्रोजन का एक्स मान लीजिए, ऑक्सीजन का माइनस दो होता है अक्सर, तीन ऑक्सीजन इसलिए माइनस दो गुणे तीन बराबर जीरो, कितना हो जाएगा एक प्लस एक्स और यहाँ पर माइनस का छः बराबर जीरो, तो एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो, एक्स बराबर क्या आ जाएगा प्लस का पाँच आ जाएगा। तो ऑक्सीकरण संख्या निकल गई इतनी, यहाँ पर कितनी प्लस की पाँच नाइट्रोजन की, ठीक है, तो यहाँ पर प्लस का पाँच ऑक्सीकरण संख्या निकल गया। तो अब अभिक्रिया को हम देख लेते हैं। तो जैसे कार्बन है, ठीक है, कार्बन जब मिलता है एच एन ओ थ्री से, एच एन ओ थ्री, तब यहाँ पर हमारा क्या बनता है सी ओ टू और हमारा एन ओ टू और एच टू ओ। जब बराबर करोगे तो यहाँ पर आएगा हमारा, यहाँ पर चार और यहाँ पर भी चार, ठीक है। तो यहाँ देखिए नाइट्रोजन का कितना होता है एच एन ओ थ्री में प्लस पाँच ऑक्सीकरण संख्या, यहाँ पर कितना हो जाएगा ऑक्सीजन का माइनस दो, तो यहाँ पर प्लस का चार, तो पाँच से चार यानी कि पाँच से चार ऑक्सीकरण संख्या घट रही है। अगर ऑक्सीकरण संख्या घट रही तो क्या है अपचयन हो रहा है, अपचयन हो रहा है, यानी कि ये ऑक्सीकारक की तरह एच एन ओ थ्री यहाँ पर कैसा कार्य कर रहा है, ऑक्सीकारक की तरह कार्य कर रहा है, ठीक है। तो पहली अभिक्रिया तो ये हमारी हो गई। दूसरी देख लेते हैं। दूसरी देखिए क्या है, जैसे मान लो आर्सेनिक है, ठीक है, आर्सेनिक, आर्सेनिक और नाइट्रिक अम्ल क्रिया किया, ठीक है, जल भी लिया है, ठीक है, आर्सेनिक हमारा उपधातु है और तो यहाँ पर बनेगा A S H three A S O two ये क्या बना? ये सॉरी यहाँ ए एस ओ फोर बनेगा। तो ये हमारा क्या है? आर्सेनिक अम्ल है और साथ में बना एनओ एनओ क्या है? नाइट्रिक ऑक्साइड है। क्या है? नाइट्रिक ऑक्साइड। तो हमें पता है कि यहाँ पर नाइट्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या प्लस का पाँच तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? माइनस दो ऑक्सीजन का तो इसका प्लस दो। तो पाँच से क्या जा रहा है? दो। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है। अगर इसको बराबर करोगे तो यहाँ पर छः और फिर यहाँ दस और यहाँ पर चार और यहाँ पर छः और यहाँ पर दस, ठीक है? यहाँ पर भी क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है, ओके? ठीक है, थैंक यू.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।